भारत के पश्चिमी छोर पर स्थित देश के बड़े महानगरों में से एक mumbai भारत की आर्थिक राजधानी है। यह शहर समुद्र से घिरा हुआ है। एक लंबे भूभाग पर फैला हुआ यह शहर आज भी एक प्रमुख औद्योगिक शहर भी है। आज भी वहीं भी ब्रिटिशर्स का सबसे पसंदीदा शहर है। पर्यटन के लिहाज से भी mumbai पूरी दुनिया में एक खास जगह रखता है। भारत में फिल्मों के निर्माण और शेयर बाजार के केंद्र के रूप में स्थित इस देश में रोजाना पाँच लाख से भी ज़्यादा लोग आते हैं, जिनमें से कुछ कैरियर बनाने आते हैं तो कुछ नए सपने पूरा करने। इसमें से कई लोग टूरिस्ट के रूप में भी आते हैं। यदि आप भी mumbai घूमने का प्लान बना रहे हैं तो आइए आज हम आपको बताते हैं कि आपको mumbai किस समय घूमना चाहिए, कौन सी जगह घूमना चाहिए और आप इसके आसपास क्या घूम सकते हैं। वैसे तो mumbai में कई समुद्र किनारे हैं, लेकिन जुहू में स्थित जुहू चौपाटी, mumbai चौपाटी जाना आपके लिए एक यादगार अनुभव होगा। यहाँ आपके परिवार के साथ आप घंटों बिता सकते हैं। ऊंची बिल्डिंगों से घिरा और शहरी आबादी के बीच में स्थित इस बीच पर आना आपके लिए सुखद रहेगा। खाने पीने के शौकीन लोगों के लिए यह सबसे बेहतरीन टूरिस्ट स्पॉट है। बेलपूड़ी, पानीपूड़ी, इडली डोसा, बड़ा पाव और mumbai के पारंपरिक व्यंजनों का आप यहाँ मजा ले सकते हैं। फिल्मी दुनिया की दिग्गज हस्तियाँ भी यहीं रहती हैं। mumbai में तीन रेलवे लाइनों में बसा हुआ है, वेस्टर्न, हार्बर और सेंट्रल। mumbai की सारी महत्वपूर्ण जगह स्टेशन पश्चिमी लाइन पर ही हैं। महालक्ष्मी स्टेशन पर जाने के लिए, बेहतर चीज़ें देखने के लिए यह यादगार रहेगा। आप यहाँ हाजी अली की दरगाह देख सकते हैं। इस दरगाह को 1431 में समुद्र के बीच में दौलतमंद मुस्लिम व्यापारी सैयद पीर हाजी अली शाह बुखारी की याद में बनवाया गया था। यह वह व्यक्ति था जिसने हज से आने के बाद में अपनी सारी दौलत छोड़ दी थी और यहाँ आकर आपको सुकून मिलेगा। समुद्र के बीच में होने के कारण यहाँ के नज़ारे भी देखने लायक ही होते हैं। महालक्ष्मी के नाम से आपको यहाँ स्टेशन वेस्टर्न लाइन पर मिलेगा। यह देवी लक्ष्मी का मंदिर है जो हाजी अली दरगाह से थोड़ी ही दूर है। यह mumbai के प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है। केवल इसी मंदिर के दर्शन के लिए दूर दराज से लोग आते हैं। इस मंदिर को लेकर कई पौराणिक और ऐतिहासिक मान्यताएं भी जुड़ी हुई है। VT station south Mumbai. Chhatrapati Shivaji terminal railway station UNESCO की संरक्षित सूची में शामिल एक ऐतिहासिक और शानदार इमारत है। इसे पहले विक्टोरिया टर्मिनल कहा जाता था। उन्नीस सौ छियानवे में इसका नाम बदलकर छत्रपति शिवाजी टर्मिनल रख दिया गया। गोथिक स्टाइल में बने इस स्टेशन को देखना आपके लिए एक अनोखा अनुभव होगा। शॉपिंग करना हो या फिर mumbai को करीब से देखने की चाहत हो तो आपको यहाँ बहुत ही अच्छा लगेगा। मनीष मार्केट, क्राफ्ट मार्केट आपके शॉपिंग के लिए यहाँ की बेस्ट जगह होगी। गेटवे ऑफ इंडिया को mumbai की जान कहा जाता है। यह एक तरह से mumbai का प्रवेश द्वार है।
असीताम्स का बना यह स्थापत्य मुंबई की सबसे लोकप्रिय जगहों में से एक है। यहाँ आप होटल ताज को भी देख सकते हैं। वही यहीं से आपको समुद्र के, के लिए बोट की सुविधा भी मिलेगी। आप चाहे तो फेरी से यहाँ घूमने का मज़ा भी ले सकते हैं। मरीन ड्राइव। मरीन ड्राइव एक खूबसूरत जगह है। गेटवे ऑफ इंडिया से कुछ ही दूरी पर स्थित ये जगह एक रोमांटिक प्लेस है। किसी क्वीन के नेकलेस की तरह इसका नज़ारा बहुत खूबसूरत दिखाई देता है। यह समुद्र तट एक रेखा की मेहराब की तरह है, जो स्ट्रीट लाइन से आधा गोला बनाती सुंदर दिखाई देती है। जैसा कि पहले कहा कि इसमें क्वींस नेकलेस भी कहा जाता है।